सो ही गाइस क्या आपके घर में भी बच्चे तोरी की सब्ज़ी को देखकर नाक चढ़ाते हैं और बिल्कुल भी उसे नहीं खाना पसंद करते हैं? तो यहाँ पर जो ये रेसिपी है, ये सिर्फ़ आपके लिए ही है। तो एक बार इस वाली रेसिपी को ट्राई कीजिएगा, बच्चे देखिएगा कि तोरी की सब्ज़ी को चट कर जाएँगे और और मांगेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको तोरी ले लेनी है और उसे अच्छे से वॉश करने के बाद उसे छील लेना है। तोरी को अच्छे से छीलने के बाद हम इसे टेस्ट करेंगे, क्योंकि कई बार क्या होता है ना, तोरी कड़वी निकलती है। तो इस तरह से छोटा सा पार्ट लेके तोरी का हम उसे टेस्ट कर लेंगे। अब सारी तोरियाँ हमने टेस्ट कर ली है, अब हम इसे इस तरह से कट कर लेंगे। ये देखिए, जब आपकी तोरी फ्रेश होती है तो बहुत अच्छे से कटती है। सो ही गाइस, जब भी आप तोरी मार्केट में ख़रीदने जाते हैं तो ये ध्यान रखिए, जो तोरी है वो बिल्कुल भी ढीली ना हो, यानी कि आप दबा रहे हैं तो वो दबाने से एकदम से ऐसी दिख रही है जैसे कि बुसी हुई है। तो ऐसी ना हो, वो टाइट दिखे, ऐसे ही आपको तोरी खरीदनी है। तो तोरी हमने काट ली है। अब देखिए कुकर लेंगे, उसमें लेंगे तेल। तो यहाँ पर एक चम्मच ही मैं तेल ले रही हूँ। इसमें सबसे पहले डालेंगे हम हींग, और हींग जब हमारी खुशबू देना शुरू करेगी तभी हम डाल देंगे इसमें करी पत्ता। करी पत्ता को मैंने यहाँ पे चॉप करके डाला है, आप चाहे तो उसे साबुत भी डाल सकते हैं। अब एक चम्मच के आसपास मैं ले रही हूँ जीरा, और जीरा डालने के बाद इसे जब तक जीरा क्रैकल ना हो जाए, अच्छे से जीरा भुन ना जाए, तब तक हम इसमें प्याज नहीं डालेंगे। तो देखिए जीरे का जो कलर है वो चेंज हो गया है, ब्राउन हो गया है। अब इसी स्टेज पर हम डाल देंगे प्याज। तो यहाँ पर जो प्याज लिया है, मैंने एक प्याज लिया है, मीडियम आकार का प्याज है ये। अगर आपके पास तोरी ज़्यादा है तो यहाँ पर प्याज आप बड़ा भी ले सकते हैं। तो इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। देखिए प्याज को बहुत अच्छे से हमें गोल्डन ब्राउन करना है। ये देखिए बहुत अच्छा हमारे प्याज में कलर आना शुरू हो गया है। प्याज हमारे एकदम से ट्रांसपेरेंट होने शुरू हो गए हैं। और अब इसी स्टेज पर हम डाल देंगे दो हरी मिर्च बारीक काट कर। अब इसे अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। देख रहे हैं ना, मिर्चों को भी हमें इसी तरह से फ्राई करना है। अब मिर्चें जब हमारी फ्राई हो जाए, प्याज हमारी फ्राई हो जाए, तब हम इसमें डाल देंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट। आधा चम्मच डाल रही हूँ मैं, अगर आपको ज़्यादा खाना पसंद है तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे जो हमने तोरी काट के रखी हुई थी, सारी तोरी हम इसमें डाल देंगे। अब तोरी डाल के हम इसे अच्छे से पकाएंगे। देखिए तोरी को भी हमें सेम इसी तरह से फ्राई करना है। तोरी का कलर कितना अच्छा आना शुरू हो गया है। हमें तकरीबन एक मिनट तक तोरी इसी तरह से फ्राई करनी है। ये जो सब्जी है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होती है अगर आप सेम मेथड को फॉलो करेंगे तो। तो देखिए तोरी जो है वो कलर चेंज करना शुरू कर गई थी। तो अब हम इसमें डाल देंगे एक चम्मच नमक, यानी कि नमक जो आप है स्वाद अनुसार ही लीजिए। जीरा पाउडर ले रही हूँ मैं यहाँ एक चम्मच, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच, हल्दी पाउडर एक चम्मच, धनिया पाउडर तकरीबन दो चम्मच। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब तोरी को भी हमें मसाले के साथ भूनना है। ये देखिए जो मसाले हैं वो भी हमें भूनने हैं। अगर मसाले हम भूनेंगे नहीं तो मसालों में कच्चापन रहेगा और सब्जी हमारी टेस्टी नहीं बनेगी। तकरीबन एक मिनट तक हमें मसाले भूनने हैं। अब हमें लेनी है तूर दाल एक कटोरी, और दाल को अच्छे से वॉश कर लेंगे जिससे कि दाल के ऊपर जो पॉलिश होती है वो उतर जाए। तो यहाँ पर देखिए हमने जो तोरी रखी थी, देख रहे हैं ना आप कितना अच्छा हमारी तोरी का कलर आ गया, मसाले भी हमारे अच्छे से भुन गए हैं, हमने कोई पानी नहीं डाला इसमें। तोरी के अंदर ही जो पानी होता है उसी से ही ये सब्ज़ी इतनी डन हुई है। अब इसमें हमने जो तूर दाल भिगो के रखी हुई थी, धो के रखी हुई थी, वो डाल देंगे। ये देखिए, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। ये देखिए जो सब्ज़ी है इसमें दाल डालने के बाद हम दाल को भी तकरीबन एक मिनट तक इसी तरह से मिक्स करेंगे। एक मिनट हो गई है, अब इसमें डाल देंगे हम टमाटर की प्योरे। एक टमाटर मैं डाल रही हूँ, अगर आपको ज़्यादा डालना है तो आप ज़्यादा डाल सकते हैं, अदरवाइज़ एक मीडियम आकार का टमाटर इस सब्ज़ी में बहुत रहता है। अब इसमें हमें तकरीबन एक मिनट तक चलाने के बाद अब इसमें डाल देंगे हम पानी। तकरीबन दो गिलास के आसपास यहाँ पर पानी जाना चाहिए। देखिए तोरी की सब्ज़ी जब ये हम बना रहे हैं तब इसमें दो गिलास पानी डालने के बाद जब हमारी सब्ज़ी में एक बॉयल आ जाए तो हम इस पर कुकर का ढक्कन लगा देंगे और तकरीबन दो सीटी आने तक इसे पकाएँगे। दो सीटी आ गई है तो चलो चेक कर लेते हैं हमारी दाल कैसी बनी है। यहाँ पर जो दाल है हमारी पक चुकी है और तोरी भी हमारी पक गई है।
सब्ज़ी हमारी बनकर तैयार है तो इसे सर्व कर लेते हैं। मैं यहाँ पर चावलों के साथ इसे सर्व कर रही हूँ तो एक बाउल में मैंने चावल ले लिए हैं। अब यहाँ पर मैं डाल रही हूँ हमारी बनाई हुई तोरी की सब्ज़ी जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनी है। इस सब्ज़ी को आप रोटी के साथ खा सकते हैं, चावलों के साथ खा सकते हैं या फिर पराठे के साथ भी खा सकते हैं। तो तोरी की सब्ज़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगेगी अगर आप इस तरह से बनाते हैं। तो बनकर तैयार है हमारी ये तोरी की सब्ज़ी। अगर आपको पसंद आई है तो इस चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पे लाती रहती हूँ इसी तरह से हेल्दी हेल्दी और टेस्टी वाली रेसिपीज़। तो आज के वीडियो में इतना ही। अपना ध्यान रखिएगा, स्वस्थ खाइएगा, मस्त रहिएगा। मिलते हैं आने वाले अगले वीडियो में। So bye bye friends.